बच्चों, आप डेली गर्म चाय पीते होंगे या फिर गर्म दूध? वैसे ही गर्मी के दिनों में आप ठंडी शरबत लेना पसंद करते होंगे। हम सर्दी के दिनों में नहाने के लिए कुनकुने या गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं, जबकि गर्मी के दिनों में हम ठंडे पानी से नहाना पसंद करते हैं। ये गर्म और ठंडे शब्द से आप अच्छी तरह से वाकिफ होंगे। लेकिन यदि आपके पास एक ग्लास में कुनकुना पानी रखा हो और उसके सामने एक उबलता हुआ खौलता पानी रखा हो और इन दोनों में से पूछा जाए कि कौन ठंडा है, तो नेचुरली आप कुनकुने पानी को ठंडा कह देंगे। लेकिन उस कुनकुने पानी के सामने एक फ्रिज से निकला हुआ बर्फ डला हुआ पानी रखा जाए और उसमें पूछा जाए कि इन दोनों में कौन गर्म है, तो आप उस कुनकुने पानी को गर्म कहेंगे। यानी कि वो कुनकुना पानी कभी गर्म बन जाता है और कभी ठंडा बन जाता है। ये गर्म और ठंडक का हम छूकर सिर्फ एहसास कर सकते हैं, लेकिन वो कितना गर्म है या कितना ठंडा है ये नहीं बता सकते। और इस वस्तु के तापमान को नापने के लिए हम तापमापी का इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली ये तापमापी उस वस्तु के एक्चुअल कोल्डनेस और हॉटनेस को बताता है, और वही तो टेम्परेचर है, डिग्री ऑफ कोल्डनेस और हॉटनेस। एक्चुअली ये गर्माहट और ठंडक का मापन ही तापमान कहलाता है। अब इस तापमापी को किस प्रकार बनाया जाए, मतलब ये कैसे पदार्थ से बनाया जाए, इनमें क्या गुण होने चाहिए? तो किसी भी तापमापी को बनाने के लिए ये तीन गुण होना निश्चित है। पहला तो उस पदार्थ में ऐसा गुण होना चाहिए जो तापमान में निर्भर करता हो, यानी कि जिसका तापमान के साथ डायरेक्ट संबंध हो और उसका संबंध बिल्कुल ही स्पष्ट हो। दूसरा, इस गुण के परिवर्तन में समरूप दर्शाने वाला पदार्थ होना चाहिए। मतलब जब परिवर्तन हो रहा है तापमान में तो उसके साथ पद, पदार्थ का जो गुण है वो भी समरूप से परिवर्तित हो। जो तीसरा गुण होना चाहिए वो एक ऐसा सर्वमान्य और प्रचलित मापदंड होना चाहिए जो इस गुण के निश्चित बदलाव को तापमान के एक घट और बढ़ के साथ जोड़ता हो। और जब किसी पदार्थ में ये तीनों गुण मिले तो उन तीनों गुणों का इस्तेमाल करके हम एक तापमापी का निर्माण कर सकते हैं। वैसे ये तीनों गुण हमको तीन पदार्थ में मिल सकते हैं, एक पारा, दूसरा हवा और पानी।
और पारा, हवा, पानी का इस्तेमाल करके हम तापमापी यंत्र स्वयं ही बना सकते हैं। वैसे हम पारा से तो तापमापी यंत्र नहीं बनाए हैं, लेकिन पानी और हवा के गुणों का इस्तेमाल करके हम तापमापी यंत्र बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्रियाकलाप द्वारा कि इस तापमापी को किस प्रकार बनाया जाता है।
बच्चों अभी अभी आपने तापमापी यंत्र के बारे में सुना है, तो चलिए हम भी अपना एक खुद का तापमापी यंत्र बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए कांच की एक खाली शीशी, एक स्ट्रॉ या खाली रिफिल भी आप ले सकते हैं और रंगीन पानी। तो सबसे पहले इस कांच की शीशी के ढक्कन में एक छेद करना है और इसमें स्ट्रॉ को फंसाना है। स्ट्रॉ को फंसाने के बाद सेलो टेप से ऊपर से इसे अच्छे से कवर करना है ताकि इसमें हवा न जा सके। इस शीशी को हम आधा इस रंगीन पानी से भर देते हैं। अब इस ढक्कन को इसके ऊपर अच्छे से दबाते हैं और दबाकर इसको अच्छे से पैक कर देते हैं। साथ ही आप जब इसमें स्ट्रॉ फंसाएंगे तो हमें ध्यान रखना है कि जो स्ट्रॉ है वो इस शीशी की तली को न छुए। तो देखिए इस प्रकार से ये हमारा एक इस प्रकार से ये तापमापी यंत्र तैयार हो गया। तो ये कैसे काम करता है, चलिए इसके लिए हमें हमारी हथेलियों को रगड़ना होगा और हथेलियों को रगड़ने के बाद इस शीशे को पकड़ना है। हथेलियों को तब तक रगड़ना है जब तक ये गर्म ना हो जाए। तो मेरी हथेली हल्की गर्म हो गई है, थोड़ा और गर्म करते हैं। तो चलिए गर्माहट महसूस हो रही है। अब मैं हथेली से इस शीशे को पकड़ती हूँ और थोड़ी देर पकड़कर इसे रखना है ताकि हाथ की गर्मी उस शीशी को मिल सके। तो बच्चों अभी हम देख सकते हैं कि जो पानी का लेवल नीचे हमको दिखाई दे रहा था वो अभी ऊपर चढ़ रहा है, अभी भी ये ऊपर जा रहा है। तो ऐसा क्यों हुआ बच्चों? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारी हाथों की ऊष्मा इस कांच की शीशी को मिली और जिससे शीशी के अंदर की जो खाली जगह में हवा थी वो गर्म होकर फैलने लगी और उसका दबाव पानी पर पड़ा, जिसके कारण पानी का स्तर जो है वो ऊपर उठने लगा और जो हमें इस प्रकार से हमारे तापमापी यंत्र में दिखाई दे रहा है।
तो लीजिए, हमारा तापमापी यंत्र तो तैयार हो गया है। इसे थर्मोस्कोप भी कहा जाता है। तो आप भी अपना थर्मोस्कोप बनाइए।
तो देखा आपने कि किस प्रकार हमने घर में भी बैठकर एक तापमापी यंत्र का निर्माण कर लिया। अ, 1593 में साइंटिस्ट गैलीलियो ने भी सबसे पहले तापमापी यंत्र का निर्माण किया था। पर ये जो तापमापी यंत्र हमने बनाया, जिसमें कि हवा के गर्म होने पर पानी में प्रसार हो रहा था और यह पानी स्ट्रॉ में ऊपर चढ़ रहा था, पर यह स्ट्रॉ में कोई पैमाना नहीं था। बस हमको ये समझ में आया कि गर्म होने के कारण पानी में प्रसार हुआ है और वो प्रसार हमको पाइप में देखने को मिला। लेकिन यदि उस पाइप के जगह कोई और उपकरण हम बना लें जिसमें कि पैमाने बने हों, तो हम इस तरीके से तापमान का एग्जैक्ट मापन कर सकते हैं। और ऐसा यंत्र आपने देखा होगा, जब आपको बुखार होता है और आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर एक यंत्र आपको देता है जिसको हम थर्मामीटर कहते हैं, और उससे मेज़र करके वो बता देता है कि आपको कितना बुखार है। आपने ध्यान से देखा होगा उस थर्मामीटर में पैमाने बने होते हैं, खांचे बने होते हैं, और इस थर्मामीटर में जो पदार्थ इस्तेमाल होता है वो होता है पारा, यानी कि मर्क्यूरी। मर्क्यूरी का भी यह गुण है कि वो तापमान के साथ-साथ अपने में प्रसार करता है और यह प्रसार समरूप होता है, यानी कि जितना, अ, तापमान होगा वस्तु का उतना ही उस मर्क्यूरी में प्रसार होता जाएगा, जिसके कारण उस, अ, थर्मामीटर के खांचों को हम देखकर जान जाएंगे कि पदार्थ का तापमान कितना है। और सबसे पहले इस थर्मामीटर यानी कि पारे वाले थर्मामीटर को बनाया था डैनियल गैब्रियल फ़ारेनहाइट साइंटिस्ट ने। और ये थर्मामीटर का प्रयोग आप प्रयोगशाला में भी करते हैं, मौसम विभाग में मौसम का ताप बताने के लिए भी किया जाता है और अन्य जगहों पर भी इस प्रकार के थर्मामीटर का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन बच्चों, हमारे पास ताप को मापने के तीन पैमाने हैं। तीन अलग-अलग साइंटिस्ट ने ताप को मापने के लिए तीन अलग-अलग पैमाने दिए। एक है फ़ारेनहाइट, दूसरा है डिग्री सेल्सियस और तीसरा है केल्विन। अब ये तीनों ही पैमाने ताप को मेज़र करते हैं और ये तीनों ही पैमाने के आधार पर तीन अलग-अलग थर्मामीटर का निर्माण किया गया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि थर्मामीटर में खांचे होते हैं, यानी कि एक स्टार्टिंग बिंदु होगा इसका इनिशियल पॉइंट और एक फाइनल पॉइंट होगा। अब इस थर्मामीटर का इनिशियल और फाइनल पॉइंट को बताने के लिए जो गुण इस्तेमाल किया जाता है वो है पानी का गुण, यानी कि हम पानी के भाप बनने वाले तापमान को उच्चतम बिंदु लेते हैं और पानी के जमने वाले यानी कि बर्फ बनने वाले ताप को हम न्यूनतम बिंदु लेते हैं। और इसी प्रकार तीन अलग-अलग पैमाने हमारे पास मौजूद हैं और तीन अलग-अलग पैमानों में पानी का उच्चतम बिंदु यानी कि भाप बनने वाला बिंदु और न्यूनतम बिंदु यानी कि बर्फ जमने वाला बिंदु अलग-अलग है। तो इसके आधार पर हम तीन अलग-अलग ताप के पैमाने को देखते हैं। सबसे पहला पैमाना है डिग्री फ़ारेनहाइट पैमाना। इसमें पानी का उच्चतम बिंदु 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है और न्यूनतम बिंदु 32 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अब 212 और 32 को बराबर भागों में बांटें तो इसके कुल 180 भाग होते हैं, यानी कि इस थर्मामीटर में कुल समान दूरी पर 180 भाग होंगे। दूसरा पैमाना है डिग्री सेल्सियस। इसमें पानी का उच्चतम बिंदु यानी कि बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस होता है और न्यूनतम बिंदु यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट 0 डिग्री सेल्सियस होता है। अब 0 और 100 को बराबर भागों में बांटें तो ये 100 बराबर भाग बनते हैं, यानी कि इस थर्मामीटर में 100 बराबर भाग हमको देखने को मिलते हैं। तीसरा पैमाना है केल्विन पैमाना। इसमें उच्चतम बिंदु 373 केल्विन है और न्यूनतम बिंदु 273 केल्विन है। अब इसको हम बराबर भागों में बांटें तो ये 100 भाग बनते हैं, यानी कि हमारे पास तीन अलग-अलग थर्मामीटर हैं, तीन अलग-अलग ताप के पैमाने हैं और तीनों में उच्चतम बिंदु और न्यूनतम बिंदु अलग-अलग हैं। इनमें कुल भागों की संख्या भी अलग-अलग है, पर ये तीनों ही पैमाने आखिर ताप को ही तो मेजर कर रहे हैं, यानी कि इन तीनों पैमानों में कुछ ना कुछ संबंध तो निश्चित रूप से ही होगा। तो आइए देखते हैं कि इन तीनों में क्या संबंध है। इन तीनों के बीच में संबंध ज्ञात करने के लिए हम एक सूत्र बनाते हैं। जो भी पैमाना हमने लिया है उसमें सबसे पहले तो हम माइनस करेंगे उसका न्यूनतम बिंदु और उसको भाग देंगे कुल भागों की संख्या से, यानी कि उच्चतम बिंदु माइनस न्यूनतम बिंदु से। तो इस प्रकार इस फॉर्मूले का निर्माण होता है जिसमें कि हम अलग-अलग पैमाने को बराबर करके देख सकते हैं, क्योंकि जब एक पैमाने से दूसरे पैमाने में परिवर्तन किया जाता है तो इस सूत्र का इस्तेमाल होता है। सबसे पहले फ़ारेनहाइट में देखते हैं। फ़ारेनहाइट के लिए हम F दर्शाते हैं, माइनस इसका न्यूनतम बिंदु है 32 डिग्री और इसका उच्चतम बिंदु और न्यूनतम बिंदु है 212 माइनस थर्टी टू, यानी कि इसमें कुल भागों की संख्या 180 है। बराबर करते हैं हम डिग्री सेल्सियस के, तो C माइनस ज़ीरो लिखेंगे, 100 माइनस ज़ीरो लिखेंगे, उच्चतम बिंदु माइनस न्यूनतम बिंदु बराबर केल्विन, माने कि K minus two seventy three upon three seventy three minus two seventy three.
अब इसको हम लोग और सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा F minus thirty two upon one eighty बराबर C upon सौ equal to K minus two seventy three upon सौ। अब हम नीचे देखें, डिनोमिनेटर में देखें तो 180 है, 100 है और 100 है, ये तीनों ही 20 के टेबल में आते हैं। तो हम इसको और सरल कर देते हैं। 20 के टेबल से हम इसको काटेंगे तो ये बन जाएगा F minus thirty two upon nine equal to C upon five equal to K minus two seventy three upon five. ये सूत्र तीनों पैमानों में संबंध को दर्शाता है और ये सूत्र बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बोर्ड एग्जाम में भी इस सूत्र से रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आता है। एक पैमाने का मान दिया गया होगा ताप का, जिसको हमको किसी अन्य पैमाने में चेंज करना होगा। तो आइए ऐसे ही क्वेश्चन का एक उदाहरण देखते हैं और इसको सॉल्व करके भी देखते हैं कि ये किस प्रकार बनता है।
उदाहरण, डॉक्टर द्वारा हमारा सामान्य तापमान अंठानवे दशमलव छह डिग्री फ़ारेनहाइट बताया जाता है। सेल्सियस पैमाने में यह कितना होगा?
हल। हम जानते हैं कि तापमान का पैमाना फ़ारेनहाइट माइनस उस पैमाने का निम्नतम बिंदु 32 बटे उस पैमाने का उच्चतम बिंदु फ़ारेनहाइट का 212 माइनस उसका निम्नतम बिंदु 32 बराबर हमें इसको बदलना है सेल्सियस पैमाने में। सेल्सियस पैमाने का संकेत सी, सेल्सियस पैमाने का निम्नतम बिंदु ज़ीरो, सेल्सियस पैमाने का उच्चतम बिंदु 100 माइनस सेल्सियस पैमाने का निम्नतम बिंदु ज़ीरो। हल करेंगे इसको। एफ माइनस बत्तीस, दो सौ बारह में से बत्तीस घटाएंगे एक सौ अस्सी, सी में से ज़ीरो घटाएंगे सी, सौ में से ज़ीरो घटाएंगे सौ। इसको बीस से भाग दे देंगे हम। एफ माइनस बत्तीस बटे नौ बराबर सी बटे पाँच। हमें सी का मान निकालना है, इसलिए हम इसको तिर्यक गुना कर देंगे तो ये अपना हो जाएगा पाँच बटे नौ गुणित एफ माइनस बत्तीस बराबर सी। हमें फ़ारेनहाइट पैमाने में मान दिया हुआ है 98.6, अंठानवे दशमलव छः माइनस बत्तीस बराबर सी।
पाँच बटे नौ, इनको घटाएँगे तो आपका हो जाएगा छियासठ दशमलव छः बराबर सी। पाँच का गुना छियासठ दशमलव छः के साथ करेंगे, मान आ जाएगा तीन सौ तैंतीस बटे नौ बराबर सी। तीन सौ तैंतीस को नौ से भाग देंगे, ये जाएगा सड़तीस डिग्री सेंटीग्रेड बराबर सेल्सियस। इस तरह सैंतीस, सड़तीस डिग्री सेल्सियस बराबर सेल्सियस पैमाने में मान, अर्थात अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर सड़तीस डिग्री सेंटीग्रेड, यही मनुष्य का तापमान होता है। यही इसका हल है।
उदाहरण, यदि किसी कमरे का तापमान शून्य केल्विन है तो सेल्सियस पैमाने में उसका तापमान कितना होगा?
हम सबसे पहले इसका सूत्र लिखेंगे। सूत्र आपको बताया गया तापमान का पैमाना, केल्विन पैमाना का के माइनस उसका निम्नतम बिंदु दो सौ तिहत्तर, केल्विन पैमाना का उच्चतम बिंदु तीन सौ तिहत्तर माइनस केल्विन पैमाना का निम्नतम बिंदु दो सौ तिहत्तर बराबर। इसे हमें बदलना है सेल्सियस पैमाने में। सेल्सियस पैमाने के ताप का पैमाने का संकेत सी माइनस उसका निम्नतम बिंदु ज़ीरो बटे उसका उच्चतम बिंदु सौ माइनस उसका निम्नतम बिंदु ज़ीरो। हल करेंगे के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे तीन सौ तिहत्तर में से दो सौ तिहत्तर घटाएँगे सौ बराबर सी माइनस ज़ीरो, सी सौ माइनस ज़ीरो सौ, सौ से भाग दे देंगे के माइनस दो सौ तिहत्तर बराबर सी। मान रखेंगे केल्विन पैमाने में ज़ीरो के माइनस टू सेवेंटी थ्री बराबर C minus two seventy three degree centigrade बराबर सी।
तो अभी आपने देखा कि किस प्रकार हम तापमान को एक पैमाने से दूसरे पैमाने में चेंज कर सकते हैं। यहाँ हमने देखा कि ज़ीरो केल्विन बराबर होता है minus two seventy three degree Celsius. ये केल्विन जो है वो न्यूनतम ताप है, ज़ीरो केल्विन, इसे हम कहते हैं परम शून्य। इससे निम्न ताप नहीं हो सकता। एक्चुअली तापमान का जो एसआई मात्रक है वो केल्विन ही होता है, यानी कि इसके न्यूनतम मान को ही, ज़ीरो केल्विन को ही हम परम शून्य के नाम से जानते हैं।
अब हम तापमान से जुड़ा हुआ एक और अपने दैनिक जीवन का उदाहरण लेते हैं। यदि आपके पास एक गर्म दूध का ग्लास हो, उसे ठंडा करना हो, तो आप क्या करते हैं? हम उस गर्म दूध के ग्लास को एक ऐसे बर्तन में रख देते हैं जिसमें ठंडा पानी हो, और क्या देखते हैं कि कुछ देर बाद वो दूध जो है वो ठंडा हो, हो जाता है और वो बर्तन में रखा हुआ पानी थोड़ा सा गर्म हो जाता है। इसका मतलब कुछ तो ऐसा है जो कि दूध से निकलकर उस पानी में चला जाता है। और जब इस बात की पुष्टि नहीं हुई थी तो लोग यही मानते थे कि उस गर्म दूध के ग्लास से जो अदृश्य चीज़ निकलकर उस पानी तक जाती है, स्थानांतरित होती है, वो एक पदार्थ है और उस पदार्थ का नाम दिया गया था कैलोरिक। यानी कि कैलोरिक एक ऐसा पदार्थ है जिसके रहने से किसी वस्तु का तापमान बढ़ जाता है और जिसके निकल जाने से वस्तु का तापमान घटने लगता है। अब चलो हम एक और उदाहरण लेते हैं। बहुत पुराने की बात है जब तोपों का इस्तेमाल किया जाता था। सत्रहवीं शताब्दी में जब तोपों का इस्तेमाल होने लगा तो तोपों की नलियों में सुराख करने के लिए हम एक धातु से युक्त संयंत्र का मशीन का इस्तेमाल करते थे और उस मशीन को अश्व शक्ति से घुमाया जाता था। और जब उसमें सुराख किए जाते थे तो यह देखा जाता था कि वो नली जो है वो गर्म हो जा रही है। तो कैलोरिक सिद्धांत से ये माना जाता था कि उस नली में कैलोरिक होती थी जिसका रिसाव धीरे-धीरे नली में होने लगता है, जिसके कारण नली गर्म हो जाती है। पर ये बात वैज्ञानिक जो कि एक कुशल युद्ध विशेषज्ञ भी थे, जिनका नाम था बेंजामिन थॉम्सन, जिन्हें बाद में काउंट रमफोर्ड के नाम से जाना गया, उनको जमी नहीं। वो ये मानने को तैयार ही नहीं थे कि कैलोरिक एक ऐसा पदार्थ है जिसके कारण किसी वस्तु का तापमान अधिक होता है या जिसके निकल जाने से वस्तु का तापमान घट जाता है। उन्होंने ये देखा कि जब घोड़ों की सहायता से उस संयंत्र को घुमाया जाता है तो वो नली गर्म होती है। तो उन्होंने विभिन्न प्रयोग द्वारा ये साबित भी किया कि कोई वस्तु गर्म तब भी हो सकती है जब उसमें घर्षण हो। और इस बात की पुष्टि वैज्ञानिक न्यूटन ने भी की, उनका भी मत यही था। पर इस बात की पुष्टि तब हुई जब 1840s और 50s के बीच में जूल ने अपना प्रयोग किया। जूल ने यांत्रिक ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा के बीच में समतुल्यता बताई और इसके अनुसार यांत्रिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता था। और इसीलिए काउंट रमफोर्ड ने ऊष्मा को एक पदार्थ ना कहकर उन्होंने इसे ऊर्जा माना।
एक ऐसी ऊर्जा जिसके कारण किसी वस्तु की गर्माहट का एहसास होता है। ऊष्मा एक ऐसी ऊर्जा है जो किसी वस्तु में होती है तो वस्तु गर्म लगती है और वह ऊष्मा यानी कि ऊर्जा जब वस्तु से बाहर निकल जाती है तो वह वस्तु धीरे-धीरे ठंडी होने लगती है। यानी कि हम देखें तो ऊष्मा और तापमान एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जब किसी वस्तु में ऊष्मा होती है तो उसका तापमान बढ़ जाता है, ऊष्मा निकल जाती है तो उसका तापमान घट जाता है। तो यूँ कह सकते हैं हम कि ऊष्मा जो है वो कारक है और तापमान उसका प्रभाव। तो इस प्रकार यह स्पष्ट है कि ऊष्मा एक ऊर्जा है। अब इस ऊष्मा ऊर्जा का मात्रक क्या है? जैसे कि ऊष्मा एक ऊर्जा है तो उसका ऐसा ही मात्रक जूल होना चाहिए और इसका सीजीएस मात्रक हम कैलोरी लेते हैं। एक कैलोरी ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो एक ग्राम पानी के ताप को 14.5 डिग्री सेल्सियस से 15.5 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने के लिए आवश्यक हो। अब इस सीजीएस मात्रक कैलोरी और एसआई मात्रक जूल में क्या संबंध है? एक कैलोरी बराबर होता है 4.18 जूल। वैसे व्यवहारिक तौर पर हम किलो कैलोरी का भी इस्तेमाल करते हैं। एक किलो कैलोरी बराबर होती है 1000 कैलोरी। अभी इन उदाहरणों में हमने देखा कि ऊष्मा एक वस्तु से निकलकर दूसरे वस्तु में स्थानांतरित हो रही है, यानी कि जब दो वस्तुओं को एक दूसरे के संपर्क में रखा जाता है तो ऊष्मा एक वस्तु से निकल के दूसरी वस्तु में स्थानांतरित होती है। अब ये देखते हैं कि ऊष्मा किस वस्तु से निकल के किस वस्तु में स्थानांतरित होती है। इसके लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आपके सामने ये दो बर्तन हैं, ये दो बाल्टियां हैं जिसमें दोनों में पानी भरा हुआ है। जैसे कि हम देख रहे हैं, एक बाल्टी में पानी का स्तर अधिक है और दूसरे बाल्टी में पानी का स्तर कम है। अब इन दोनों बाल्टियों को मैं जोड़ दूं, नीचे से हमने इन दोनों को ज्वाइंट कर दिया। इस प्रकार के उदाहरण से आप आसानी से बता सकेंगे कि पानी किस बाल्टी में से किस बाल्टी में से प्रवाहित होगा। यहाँ पर हम आसानी से बता सकते हैं कि जिस बाल्टी में पानी का स्तर अधिक है वहाँ से पानी निकलकर उस बाल्टी में प्रवाहित होगा जिसमें उसका स्तर कम है। अब इसी को ही हम ऊष्मा प्रवाह में जोड़ते हैं। इस दो बाल्टी के जगह में हम कोई दो वस्तु लेते हैं और इस पानी के जगह हम ऊष्मा लेते हैं। हमने पानी का स्तर देखा है तो पानी के स्तर को हम यहाँ पर रिलेट करते हैं तापमान से।
मान लीजिए इस बाल्टी में पानी का स्तर अधिक था, तो उसी प्रकार इस वस्तु में भी तापमान अधिक है और दूसरे वस्तु में तापमान कम है। जैसे कि एक बाल्टी में पानी कम था, तुमने क्या देखा था, उच्च स्तर वाले पानी के लेवल से पानी कहाँ फ्लो हो रहा था, निम्न स्तर वाले लेवल में। तो यहाँ पर भी सेम ऊष्मा का प्रवाह वैसे ही होता है। जिस वस्तु में तापमान अधिक हो, ऊष्मा उस वस्तु से निकलकर निम्न ताप वाली वस्तु में प्रवाहित होती है और इसी प्रवाह को हम कहते हैं ऊष्मा संचरण। और ऊष्मा संचरण की भी तीन विधाएं हैं और ये तीनों विधाएं हैं चालन, संवहन और विकिरण। ये तीनों विधाएं अलग-अलग अवस्थाओं में होती है। हम जानते हैं कि पदार्थ के तीन रूप होते हैं, एक होता है ठोस, दूसरा द्रव और तीसरा गैस। तो जो संचरण की विधा है ये तीनों माध्यमों में, यानी कि पदार्थ के तीनों रूपों में किस प्रकार से होती है वो हम देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम ठोस की। हम जानते हैं कि ठोस में अणुओं, अणु जो होते हैं वो एक दूसरे से बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, एक दूसरे से बहुत ही पास-पास होते हैं। उनके मूवमेंट के लिए जगह नहीं होती, वो बस अपने स्थान पे कंपन कर सकते हैं लेकिन अपने स्थान से हिल नहीं सकते। तो इस प्रकार के ठोस में ऊष्मा का संचरण किस प्रकार होगा, आइए हम इसको एक एक्टिविटी द्वारा देखते हैं।
बच्चों, ऊष्मा का संचरण यानी ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरण, जो सदैव उच्च ताप से निम्न ताप की ओर होता है। ये जो ऊष्मा का संचरण है ये अलग-अलग पदार्थों में अलग-अलग होता है। जैसे यदि हम ठोस पदार्थ की बात करें तो उसमें ऊष्मा के संचरण को हम चालन कहते हैं। यदि हम द्रवों की बात करें तो उसमें ऊष्मा के संचरण को हम संवहन कहते हैं और गैसों में ये कहलाता है विकिरण। ठोस पदार्थों में भी जो ऊष्मा का संचरण है वो अलग-अलग पदार्थों में अलग-अलग होता है, किसी में ज्यादा किसी में कम। जैसे इसी बात को समझने के लिए देखिए, यहाँ हमने दो अलग-अलग पदार्थों की ये छड़ ली है जो मोटाई और लंबाई में समान है। ठीक है, ये है कांच की, कांच की छड़ है ये, और ये है आपके तांबे की छड़। आप देख रहे हैं कि इन दोनों छड़ों में हमने ये इस प्रकार देखिए आलपिन जो है वो आलपिन मोम से लगा दी है जो समान दूरी पर है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हम इन छड़ों को उनके किसी एक सिरे से गर्म करेंगे और इस स्टॉप वॉच की मदद से हम इसे गर्म करने के बाद जो जो ऑल्पिन आपको दिख रही है, वो ऑल्पिन क्या होगी? गिरेगी। तो इनके टाइम को हम नोट करते चलेंगे कि कौन सी छड़ की जो आल्पिन है वो जल्दी गिरती है और कौन सी छड़ की देर से। तो चलिए शुरू करें। तो इसके लिए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा? इस मोमबत्ती को जलाना होगा, ठीक है? तो इसे हम जला लेते हैं। और इसके बाद क्योंकि हम इसे गर्म कर रहे हैं तो हम किसी भी छड़ को पकड़ने के लिए या तो आप कपड़े का प्रयोग कर सकते हैं या फिर हम इसे इस प्रकार भी पकड़ सकते हैं। और अब इसे मैं गर्म कर रही हूँ। एक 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 करके हम इस छड़ को गर्म करेंगे, ठीक है? और अब हमको देखना है, ये देखिए, ये स्टॉप वॉच हम यहाँ पे देखिए शुरू कर रहे हैं इसको भी। इधर गर्म करने लगाया और इसे ऑन कर लिया। स्टॉप वॉच चल पड़ी है और इसको हम गर्म करने लगे हैं। जैसे ही पहले ऑलपिन गिरेगी, हम उसका टाइम जो है वो नोट कर लेंगे। ये देखिए, जो पहली आलपिन है वो एक मिनट अड़तीस सेकेंड में गिरी। हम इसे अभी भी गर्म कर रहे हैं और आगे देखते हैं कि अब नेक्स्ट जो ऑलपिन है वो कितनी देर में गिरेगी। इस प्रकार देखिए, ये दूसरी भी जो है वो छड़ गिर गई और ये टाइमिंग हुई है पाँच मिनट दस सेकेंड। इसी प्रकार आपको बाकी जो ऑलपिन है उनके भी गिरने का समय नोट करना होगा। अभी हम अब फिलहाल चलते हैं तांबे की छड़ की ओर और उसे भी गर्म करते हैं और देखेंगे कि इसकी जो ऑलपिन है उनके गिरने की क्या समय होता है, उनके गिरने का टाइमिंग क्या होगा। चलिए हमने इसे रीसेट कर लिया है, ये अपनी पूर्वावस्था में हो गया। और अब हम कांच की जो छड़ है उसके बाद गर्म कर रहे हैं तांबे की छड़ को और इसे स्टॉप वॉच को भी ये देखिए, ये शुरू किया गर्म करना और स्टॉप वॉच भी हमारी चल पड़ी है। अब आप देखें कि इसमें जो है वो ऑलपिन जो है वो कितने समय पे गिरती है, ये हम देखेंगे। ये देखिए, ये तुरंत जो है ये हमारा अभी ऑलपिन ऐसा लग रहा है कि अब गिरने ही वाली है। ये देखिए, ये 30 सेकंड में जो है वो ऑलपिन जो है वो गिर गई पहली ऑलपिन। इसे नोट कर लीजिए आप। और अब ये देखिए, ये दूसरी ऑलपिन की स्थिति भी आप देखेंगे, ये ये 48 सेकंड में ये भी गिर गई है।
कितनी तेजी से देखें यहाँ पर जो ऊष्मा का संचरण है वो एक सिरे से दूसरे तरफ सिरे की तरफ हो रहा है। ये देखिए, ये तीसरी आल्पिन की स्थिति भी आप देख रहे होंगे। एक मिनट सात सेकेंड। ये सब आप नोट करते चलिए। ये देखिए, इसकी स्थिति फिर बदल रही है और स्टॉप वॉच पर आपको ध्यान देना होगा। एक मिनट चालीस सेकेंड। ये देखिए, एक मिनट, तो दो मिनट हो गए हैं वैसे, और देख लेते हैं। दो मिनट दस सेकेंड। तो आपने देखा कि जो तांबे की छड़ है उसमें जो है ऊष्मा का संचरण एक सिरे से दूसरे सिरे में बहुत कम समय में हुआ, जिसके कारण आल्पिन गिरने का जो समय था वो कम था। और कांच की छड़ में जो आल्पिन गिर रही थी वह बहुत समय ले रही थी, क्योंकि उसमें ऊष्मा का जो संचरण था वो बहुत ही धीमा था। तो बच्चों, हमने ये देखा कि जो कांच की छड़ है उसमें ऊष्मा का जो संचरण है वो बहुत कम और तांबे की छड़ में ज्यादा। ऐसी जो धातुएं होती हैं जिसमें ऊष्मा का संचरण बहुत कम होता है उन्हें हम कुचालक कहते हैं, और जिसमें ऊष्मा का संचरण तेजी से होता है उसे हम चालक या सुचालक कहते हैं। इसके अलावा ऐसे भी पदार्थ होते हैं जिसमें ऊष्मा का संचरण नहीं होता है, इन्हें हम ऊष्मारोधी पदार्थ कहते हैं। इस प्रकार ऊष्मीय चालकता के आधार पर तीन प्रकार के पदार्थ होते हैं। एक होता है ऊष्मारोधी और कुचालक और चालक या सुचालक। बच्चों, हमने अभी कांच की और तांबे की छड़ को जब गर्म किया, उसके एक सिरे से गर्म करने पर हमने देखा कि तांबे की छड़ की आल्पिन जो है वो पहले गिरी, और कौन सी आल्पिन प्रत्येक छड़ की पहले गिरी? जहां से हम उसे ऊष्मा दे रहे थे उसके पास जो आल्पिन थी वो पहले गिरी थी। चलिए अब एक काम करते हैं, अब हम इन दोनों छड़ों को फिर से गर्म करेंगे, लेकिन अब की बार हम इसे करेंगे गर्म छड़ के बीचों बीच। तो इसके लिए हमने फिर से देखिए छड़ में ऑल्पिन जो है वो मोम की सहायता से लगा ली है, और इस बार हमने इसके बीच के जो हिस्से हैं वहाँ पर थोड़ा स्थान खाली रखा है, क्योंकि हम इसे बीच से गर्म करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले कांच की छड़ में हम इसको गर्म कर लेते हैं। कांच की छड़ को वापस से पकड़ने के लिए बिल्कुल उसी प्रकार जो हमने पहले किया था, और अब हम इसको देखिए ये बीच से हम इसे गर्म कर रहे हैं। और अब गर्म करने के साथ ही हमें क्या करना होगा, स्टॉप वॉच ऑन करनी होगी ताकि हम वो समय नोट करें। और इस बार भी हमें बिल्कुल वैसे ही ये देखना है कि ऑल्पिन जो गिरती है वो कितने समय में गिरेगी, और ये भी देखेंगे कि इस बार जो है वो कौन सी ऑल्पिन पहले गिरती है।
ये देखिए, ये जो है एक आलपिन गिर गई है। तीन मिनट बीस सेकेंड में आपने देखा कि ये वाली जो आलपिन है वो गिर गई थी। ये देखिए, चार मिनट पैंतीस सेकेंड में जो है ये यहाँ जो दूसरी आलपिन है वो भी गिर गई। इसी प्रकार हम आगे भी इसे गर्म कर कर देख सकते हैं कि बाकी आलपिन जो है वो कितने समय में गिरेगी। ठीक है, अब हम लेंगे तांबे की छड़। चलिए अब हम तांबे की छड़ को बिल्कुल उसी प्रकार बीचों बीच से गर्म कर लेते हैं और इसको गर्म करने के साथ साथ हम ये स्टॉप वॉच ऑन कर दिए। देखिए, देखते हैं यहाँ पर कितने समय में जो ऑलपिन है वो गिरती है। आपने परिवर्तन को देखा, ऑलपिन में परिवर्तन हुआ है जो दोनों हमारे बीच के सिरों से आसपास में है। ये देखिए, एक साथ ये 35 सेकंड में ये दोनों ऑलपिन जो है वो गिर गई। इसी प्रकार देखिए, ये 45 सेकंड में ये ऑलपिन गिरी है। एक मिनट लगा इस ऑलपिन को गिरने के लिए। तो बच्चों, हमने देखा कि जब इन दोनों छड़ों को हमने बीच से गर्म किया तो लगभग समान समय में जो इसके आसपास की जो ऑलपिन थी वो एक साथ गिरी। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि ऊष्मा का संचरण समान समय में ही होता है। दोनों दिशाओं में हमें समान समय में ऊष्मा का संचरण दिखाई देता है। ये ऊष्मा का संचरण कैसे होता है? जो चालन होता है, चालन के द्वारा ऊष्मा पदार्थ में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पदार्थ के कणों द्वारा अपना स्थान छोड़े बिना ही संचरित होती है। जैसे जब हम छड़ को गर्म करते हैं तो जो हिस्सा गर्म हो रहा होता है वहाँ के कणों में कंपन बढ़ जाता है और कंपन के बढ़ने से उसमें ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ जाती है और ये अधिक ऊर्जा जो है वो अगले कणों को ये स्थानांतरित कर देते हैं और इससे ही ऊष्मा का संचरण होता है। तो ठोसों में ऊष्मा का संचरण बिल्कुल इसी प्रकार से होता है।
इस एक्टिविटी से हमें पता चला कि ऊष्मा जो है वो चालन के ज़रिए ठोस में संचरित होती है और ये संचरण ठोस में अलग-अलग पदार्थ में अलग-अलग तरीके से होता है। किसी पदार्थ में ऊष्मा आसानी से संचरित हो जाती है और किसी पदार्थ में ऊष्मा आसानी से संचरित नहीं हो पाती। इस ऊष्मा चालकता के आधार पर हम ठोस को तीन भागों में बांटते हैं। एक ऊष्मा रोधी। ऊष्मा रोधी ऐसे पदार्थ होते हैं जो ऊष्मा का संचरण नहीं करते।
इस ऊष्मारोधी का बेस्ट उदाहरण है एबोनाइट और एस्बेस्टस। आपने देखा होगा कि जो घर की छतों पे शीट लगाई जाती है वो हमको सीमेंट टाइप दिखती है, वो एक्चुअली एस्बेस्टस की शीट होती है और ये ऊष्मा रोधी होती है, जिससे कि घर गर्म नहीं रहता, ठंडा रहता है। जिन पदार्थों में ऊष्मा का संचरण थोड़ी कठिनाई से होता है उसे हम कहते हैं कुचालक, मतलब ये आसानी से चालन का काम नहीं करते। और इसका उदाहरण है कांच। आपने देखा होगा कि कांच जो है वो आ, कम ताप में कुचालक रहता है और उच्च ताप में वो चालन का काम करता है। आपने एक उसका उदाहरण भी देखा होगा, जैसे कि पॉली हाउस बनाए जाते हैं या ग्रीन हाउस बनाए जाते हैं, उसमें जो दीवारें होती हैं और छत होते हैं वो कांच के बनाए जाते हैं। कारण क्या है कि इन पौधा घरों में हमको पौधों को जर्मिनेट करने के लिए एक निश्चित ताप की आवश्यकता होती है और जब दिन में अधिक ताप रहता है, सूरज हमारे सर पे रहता है, तो सूर्य की किरणों के कारण ये जो कांच है वो चालन का काम करता है, जिससे कि सूर्य की किरणें इस कांच को पार करती हुई पॉली हाउस में, इस ग्रीन हाउस में एंटर कर जाती हैं और इसका तापमान बना रहता है। लेकिन जब रात होता है, जब सूर्य नहीं रहता, तो ये कांच ठंडा हो जाने के कारण कुचालक हो जाता है और इसके अंदर, ग्रीन हाउस के अंदर जितनी भी ऊष्मा भरी होती है इस कांच की दीवार से पार नहीं जा पाती। इसका मतलब रात में भी इस ग्रीन हाउस का तापमान बना रहता है। तीसरा भाग है वो है चालक। चालक ऐसे पदार्थ होते हैं जो ऊष्मा का संचरण बहुत ही आसानी से कर देते हैं और इनके उदाहरण हैं सभी प्रकार के धातु, लोहा, तांबा, सोना, चांदी और जल भी ऊष्मा का चालक ही है। अब हम दूसरे माध्यम की बात करते हैं जिसमें कि गैस और द्रव शामिल हैं, यानी कि तरल की बात करते हैं। तरल ऐसे पदार्थ होते हैं जिसके अणु गति कर सकते हैं। हम जानते हैं कि गैस में अणु बहुत दूर-दूर होते हैं, इनके बीच में काफ़ी स्पेस होता है, तो ये आसानी से गति कर सकते हैं। द्रव में भी जो अणुओं के बीच में दूरी काफ़ी होती है और इनको, इनके बीच में भी जगह होती है कि ये गति कर सकें। तो ऐसे माध्यम जिनके अणु गति कर सकते हैं उनके बीच में ऊष्मा संचरण कैसे होता है, आइए हम एक क्रियाकलाप द्वारा देखते हैं।
बच्चों पता है आज मेरा हाथ जल गया। वो क्या हुआ, जब मैं किचन में खाना बना रही थी तो सब्जी बनाते समय सब्जी वाले बर्तन में चम्मच छूट गया और जब मैं चम्मच को पकड़ने गई तो मेरा हाथ जल गया। बच्चों, जब भी कोई वस्तु जो ऊष्मा की चालक होती है उसके एक सिरे को गर्म करने पर उसके दूसरे सिरे पर भी हमें गर्माहट महसूस होती है। ऐसा क्यों होता है?
जैसे घरों में पानी की टंकी ऊपर रखी होती है और पानी की टंकी से पानी का बहाव जो है वो नीचे की ओर आता है, तब हमें नलों में पानी प्राप्त होता है। बिल्कुल उसी प्रकार ऊष्मा भी उच्च ताप से निम्न ताप की ओर संचरित होती है। इसे ही हम ऊष्मा का संचरण कहते हैं। बच्चों, ऊष्मा का संचरण तीन प्रकार का होता है। एक होता है चालन, दूसरा संवहन और तीसरा विकिरण। जब द्रवों और गैसों में ऊष्मा का संचरण की हम बात करते हैं तो उसे हम संवहन कहते हैं। चलिए द्रवों में संवहन को समझने के लिए हम एक क्रियाकलाप करते हैं। इस क्रियाकलाप के लिए हमें जिन सामग्रियों की आवश्यकता है वो है बीकर। बीकर में पानी हमारे पास है, ये है स्पिरिट लैम्प, ट्राइपॉड और ये है सरसों के दाने और स्पिरिट लैम्प को जलाने के लिए माचिस। बच्चों, आपकी पुस्तक में जो संवहन के लिए क्रियाकलाप दिया गया है उसमें स्याही का उपयोग हुआ है और हम यहाँ पर क्रियाकलाप में उपयोग कर रहे हैं सरसों के दाने का, क्योंकि ये सरसों के दाने आपके घरों में भी उपलब्ध है, तो आप अपने घरों में भी इस क्रियाकलाप को करके देख पाएंगे। चलिए क्रियाकलाप शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले पानी को हम बीकर में डाल लेते हैं और अब स्पिरिट लैम्प को जला लेते हैं। मेरा हाथ जला हुआ है, मुझे बहुत जलन हो रही है। और अब इसमें डालते हैं सरसों के दाने। इस सरसों के दाने गिर रहे हैं। चलिए इतने सरसों के दाने जो है हम इसमें डाल देते हैं। देखिए अभी सरसों के दाने जो हैं वो नीचे तल पर बैठे हुए हैं। देखते हैं जैसे जैसे गर्म होगा उस समय क्या प्रक्रिया होती है। जैसे जैसे पानी गर्म हो रहा है आपको दिखाई दे रहा होगा ये सरसों के दाने जो हैं ये आपको ऊपर उठते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जब बीकर में रखा पानी को हम गर्म कर रहे हैं तो सबसे पहले बीकर की तली गर्म हो रही है और इसलिए बीकर की तली पे संपर्क में आने वाला जो पानी है वो सबसे पहले गर्म हो रहा है और वह गर्म होके हल्का हो गया, जिसके कारण वह ऊपर उठ रहा है और इसलिए हमें सरसों के दाने भी जो हैं जो तली पे थे वो ऊपर उठते हुए दिखाई दे रहे हैं और उसका स्थान जो ऊपर ठंडा पानी है वो ले ले रहा है। इस प्रकार इसमें ऊष्मा का संचरण हो रहा है और इसे ही हम संवहन की प्रक्रिया कहते हैं। तो जो द्रवों में ऊष्मा के संचरण की प्रक्रिया होती है वो संवहन कहलाती है।
तो इस प्रकार इस क्रियाकलाप से हमें समझ में आया कि तरल में ऊष्मा संचरण संवहन विधा के द्वारा होता है। संवहन विधा का एक और उदाहरण आपने देखा होगा। आपके घरों में संवातन होता है, यानी कि वेंटिलेटर। ये कहाँ बनाया जाता है? ये घरों में दीवारों में ऊपर में बनाया जाता है।
जैसे कि हम खिड़कियों को दीवारों में एक मिनिमम रेंज में बनाते हैं, लेकिन संवातन और वेंटिलेटर को हम काफ़ी ऊपर बनाते हैं। तो वेंटिलेटर को ऊपर बनाने का क्या कारण है? जब घर की हवा गर्म हो जाती है तो ये गर्म हवा ऊपर की ओर उठने लगती है और ऊपर की ओर उठने लगती है तो हम अपने घरों में छत के पास में संवातन बनाते हैं, वेंटिलेटर, क्योंकि जब छत भी गर्म हो जाता है तो उसके आसपास की हवा गर्म होने लगती है और ये गर्म हवा बाहर निकलना ज़रूरी होता है ताकि घर का तापमान बना रहे। तो संवातन के ज़रिए गर्म हवा बाहर निकल जाती है, जिससे कि घर का वातावरण ठंडा बना रहता है। हमारे दैनिक जीवन में संवहन से जुड़ी एक और उदाहरण है जिसका आनंद लेना आप पसंद करते हैं। तेज धूप में, गर्मी के दिनों में भी आप समुद्र के किनारे घंटों बैठ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आप आनंद लेते हैं ठंडी हवाओं का। कभी आपने सोचा है ये ठंडी हवाएँ कहाँ से चलती हैं? हम जानते हैं समुद्र के किनारे, नदी के किनारे रेत तथा चट्टानें होती हैं, ये पत्थर होते हैं और रेत का ये गुण होता है कि वो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है। तो दिन के समय जब रेत बहुत गर्म होता है तो उस मैदान के ऊपर की जो हवा होती है वो भी गर्म हो जाती है और गर्म हवा हल्की होने के कारण ऊपर उठने लगती है। वहीं उसकी तुलना में यदि हम समुद्र के ऊपर पानी का ऊपर की हवा देखें तो वो हवा ठंडी होती है। अब ये ठंडी हवा इस खाली स्थान को भरने के लिए तेजी से इस समुद्र तट की ओर आती है, यानी कि मैदान की ओर आती है, और वही ठंडी हवा का आनंद आप मज़े से लेते हैं। पर रात में इसका विपरीत होता है। हम जानते हैं कि रेत जल्दी ठंडी हो जाती है, मतलब अब रेत के ऊपर की हवा ठंडी हो चुकी है, जबकि पानी अभी भी हल्का सा गर्म रहता है। तो पानी के ऊपर की हवा अभी भी गर्म है और ये हवा ऊपर उठती है। अब यहाँ पर पानी के ऊपर की जगह खाली होने लगती है और अब यहाँ से जो मैदानी हवा है वो समुद्र की ओर बढ़ने लगती है। तो इस प्रकार हमने देखा कि दिन के समय समुद्री हवा चलती है, समुद्र से आ, समुद्र तट की ओर, मैदानों की ओर, जिसे हम सी सी ब्रिज कहते हैं, और जबकि रात में मैदान से समुद्र की ओर हवा चलने लगती है, जिसे हम लैंड ब्रिज कहते हैं। लेकिन जो सूरज से आने वाली ऊष्मा ऊर्जा है, जिसका एहसास हम सभी करते हैं, दिन के समय हमें गर्म लगता है और जब सूरज नहीं रहता तो ठंडा।
कारण यही है कि सूरज से आने वाली ऊष्मा भी हम तक पहुँच रही है, लेकिन सूर्य और पृथ्वी के बीच में कोई माध्यम नहीं है, ना ही यहाँ पर ठोस है और ना ही कोई तरल। जो पृथ्वी का वातावरण है ये तो उसके कुछ ही दूर चारों ओर है, सूरज से पृथ्वी के बीच में निर्वात है, तो यह ऊर्जा कैसे हम तक पहुँच पाती है? तो यह संवहन की तीसरी विधा है जिसे हम विकिरण के नाम से जानते हैं। और इस विकिरण के माध्यम से सूरज से आने वाली ऊष्मा ऊर्जा प्रकाश की चाल से सीधे सूर्य से पृथ्वी तक पहुँच जाती है। इसी प्रकार हमने देखा है कि जब किसी वस्तु को गर्म किया जाए तो वो चारों दिशाओं में समान रूप से ऊष्मा को एमिट करता है, ऊष्मा का विकिरण होता है, जिसके कारण हम उस वस्तु की गर्माहट को महसूस कर सकते हैं। जब किसी वस्तु पर ऊष्मा पड़ती है, ऊष्मा ऊर्जा किसी वस्तु को दी जाती है, तो हमने देखा है कि वो वस्तु गर्म होने लगती है, यानी कि वो ऊष्मा को अवशोषित करते हैं। और ये पाया गया है जो ऊष्मा के अच्छे अवशोषक होते हैं, जो ऊष्मा को अवशोषित कर सकते हैं, वो ऊष्मा के अच्छे उत्सर्जक भी होते हैं, मतलब वो ऊष्मा को उतना ही अच्छा उत्सर्जित भी कर सकते हैं। यानी कि ऊष्मा का अवशोषण या उत्सर्जन वो निर्भर करता है कि वस्तु किस प्रकार की है, वस्तु का ताप कैसा है। अलग-अलग वस्तु में ऊष्मा का अवशोषण और उत्सर्जन अलग-अलग तरीके से होता है, किसी में ज़्यादा होता है, किसी में कम होता है। साथ ही हम देखें तो यह ताप पे भी निर्भर करता है। जैसे मैंने आपको कांच में बताया था, कम ताप में वो ऊष्मा को, ऊष्मा का कुचालक रहता है, लेकिन अधिक ताप में वो ऊष्मा का चालक बन जाता है। सेम वैसे ही एक और फैक्टर है जो ऊष्मा का अवशोषण और उत्सर्जन को प्रभावित करता है, और वो है रंग। आपने देखा होगा कि हम गर्मी में हल्के रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, जबकि हम सर्दियों में गहरे रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि काला। गर्मियों में हम काला रंग क्यों नहीं इस्तेमाल करते? क्योंकि काला रंग भी ऊष्मा का अच्छा अवशोषक होता है और जब ये ऊष्मा को अवशोषित करेगा तो गर्मी और ज़्यादा लगेगी। जो सफ़ेद रंग होता है वो ऊष्मा को अवशोषित नहीं करता, इसलिए हम गर्मी के दिनों में हल्के रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करते हैं। तो जो ऊष्मा का उत्सर्जन है और अवशोषण है वो निर्भर करता है वस्तु के ताप पर, वस्तु के रंग पर, साथ ही वस्तु की प्रकृति पर कि वस्तु खरदूरा है या फिर उसकी सतह चिकनी है।
अब आइए बात करते हैं हम ऊष्मा के प्रभाव की। यदि किसी वस्तु को ऊष्मा दी जाती है तो यह तो स्पष्ट है कि उस वस्तु का तापमान बढ़ जाता है और किसी वस्तु से ऊष्मा ली जाती है तो उस वस्तु के तापमान में गिरावट आ जाती है। तो ऊष्मा का सबसे पहला प्रभाव होता है ताप में वृद्धि। लेकिन आपने देखा है, यदि धूप में एक लोहे की बेंच रखी हो और एक लकड़ी की बेंच रखी हो तो दोनों में से कौन सी बेंच हमको ज़्यादा गर्म लगती है? हम जानते हैं, इसका अनुभव कर चुके हैं कि लोहे की बेंच जो है वो ज़्यादा गर्म लगती है, जबकि दोनों ही एक ही सूरज के नीचे रखे गए हैं, लेकिन लोहे की जो बेंच है वो जल्दी गर्म हो जाती है या फिर ज़्यादा गर्म हो जाती है यदि हम उसको लकड़ी की बेंच से तुलना करें।